नमस्कार दोस्तों, एक बार पुनः आप सभी का हार्दिक स्वागत है आपके अपने YouTube channel being a best teacher पर। दोस्तों, KENDRIYA VIDYALAYA की तरफ से एक नोटिफिकेशन है जो कि बहुत ज़्यादा वायरल हो रखा है। क्या इसके पीछे की सच्चाई है, तो सटीक और सही जानकारी मेरा देने का प्रयास आज की इस वीडियो में आप सभी को रहेगा। दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर प्रिया सिग्रोहा है और इस चैनल पे हम आपको टीचिंग से रिलेटेड जो भी हमारे देश के अंदर बदलाव होते हैं, अपडेट्स आते हैं, जो कोर्ट केसेस हैं या जो भी बदलाव चेंजेस कुछ भी आप बोलिए, तो उन सभी की जानकारी वक्त वक्त पे सभी अपडेट्स हम आपको इस चैनल पे देते हैं। तो यदि आप भी टीचिंग सेक्टर से संबंधित हैं या टीचिंग सेक्टर में आना चाहते हैं तो ये चैनल बिल्कुल आपके लिए हेल्पफुल रहने वाला है। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे ऑल पे टिक ज़रूर कर लीजिएगा। दोस्तों, जो ये KENDRIYA VIDYALAYA का नोटिफिकेशन इस प्रकार से जो वायरल है, तो देखिए ये आ, पहले तो ये नोटिफिकेशन क्या है और हमारे लिए इसमें क्या इम्पोर्टेंट है, ठीक है, वो जानते हैं। तो देखिए, ये नोटिफिकेशन प्रमोशन से रिलेटेड है। जो ऑलरेडी teachers हैं KENDRIYA VIDYALAYA के अंदर, तो उनका एक टाइम पीरियड के बाद प्रमोशंस होते हैं, पाँच साल के बाद, दस साल के बाद एंड सो ऑन, जो भी उनका प्रोसेस है। तो ये नोटिफिकेशन उसी से संबंधित है, ठीक है। लेकिन हम इस प्रमोशन वाले को इतना बढ़ा चढ़ा के क्यों इसके बारे में बात कर रहे हैं कि हर जगह ये नोटिफिकेशन वायरल हो गया है। इसमें हमारे काम का क्या है, यानी कि जो स्टूडेंट्स जो के वी, के, KVS के अंदर teachers बनना चाहते हैं उनके लिए क्या फ्रूटफुल है इस नोटिफिकेशन के अंदर। तो देखिए, इसके एंड पे एक लाइन है कुछ इस प्रकार से, जिसमें आर आर रूल्स की बात की गई है। अब आर आर रूल्स क्या होते हैं? आर आर रूल्स का मतलब है recruitment रूल्स। आर आर मतलब recruitment रूल्स। तो देखिए, जो recruitment रूल्स हैं उनमें बदलाव की बात यहाँ पे की गई है। अगर आप अभी KENDRIYA VIDYALAYA की वेबसाइट पे जाएंगे तो recruitment रूल्स 2014 वाला I guess जो पीडीएफ है वो अपलोडेड है। अब जो है recruitment रूल्स KENDRIYA VIDYALAYA की तरफ से रिवाइज किए जा रहे हैं। तो अब हमें नई भर्तियों में जो है चेंजेस देखने को मिलेंगे। ये जो एक लाइन है उस और इशारा कर रही है, ठीक है। इसके लिए अभी कोई recruitment रूल से रिलेटेड कोई नोटिफिकेशन नहीं आया है, पर यहाँ पे नई भर्तियों में ये आर आर रूल्स नए वाले लागू होंगे, तो यानी कि भर्तियां भी जो हैं बहुत जल्द देखने को मिल भी सकती। ये सिर्फ एक संभावना है दोस्तों। देखिए, मैं चैनल के माध्यम से आपको ये बोलूँ, अरे नोटिफिकेशन में ये लाइन लिखी है तो भर्ती भी बहुत जल्दी आने वाली है, तो देखिए ये कहना उचित नहीं होगा।
क्योंकि KENDRIYA VIDYALAYA की तरफ से अभी कोई भी नोटिफिकेशन वैकेंसीज के रिगार्डिंग नहीं है, ठीक है। भर्तियों के रिगार्डिंग यहाँ पे एक चेंज की बात आर आर रूल्स में की गई है, ये बिल्कुल यहाँ पे देखने को मिलता है, लेकिन उसका भी अभी आर आर रूल्स का कोई ऑफिशियल तौर पे क्या पुराने थे क्या नए उसमें रिवाइज किया जा रहा है, ऐसा कोई नोटिफिकेशन अभी नहीं आया है, ठीक है। तो इससे बस एक हिंट आप मान सकते हो कि हो सकता है आर आर रूल्स बहुत जल्द चेंज आपके, यानी कि recruitment रूल्स बहुत जल्द चेंज आपके हो जाएं, ठीक है। तो इस नोटिफिकेशन के पीछे की पूरी सच्चाई सिर्फ इतनी सी है। अब देखिए, बढ़ा चढ़ाकर बात को आप चाहे, अ, इधर कोने में कीजिए उधर कोने में कीजिए, बात तो नहीं बदल जाएगी, बात यही रहेगी, सच्चाई यही है। मैं उम्मीद करती हूँ आप सभी को अब क्लियर हुआ होगा। अभी कोई भर्तियों का नोटिफिकेशन या आर आर रूल्स चेंज हो गए हैं उससे रिलेटेड ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं है, सिर्फ एक छोटा सा हिंट है। अब उस हिंट को आप पॉजिटिव मानिए या नॉर्मल रखिए, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो इस चैनल के माध्यम से ऐसी ही जानकारी हम आपको वक्त वक्त पे सही और सटीक जानकारी देते रहते हैं। प्लीज़ दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे ऑल पे टिक ज़रूर करिएगा। साथ में इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। अगर आपको लगता है वीडियो किसी भी प्रकार से आपके लिए हेल्पफुल रही है तो एक लाइक ज़रूर करिएगा। इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं बहुत जल्द एक नई वीडियो में। धन्यवाद, जय हिंद दोस्तों।